Hello students, आज हम exercise 1a self practice करेंगे chapter 1 integer composite mathematics का तो question number इसका exercise 1a का हम 14 देखेंगे The sum of two integer is 50, if one of them is minus 38, the other is तो हमें दिया है कि 2 integer है, उनका जो sum है वो क्या दिया है? 50 दिया है तो हम 2 integer का sum कर लेते हैं, माना एक हमारा ये integer है और एक ये integer है और इनका sum क्या दिया है, हमें 50 दिया है, हमने plus का sign लगा दिया 2 integer के लिए जगेर रख दी, if one of them is minus 38, कह रहा है कि अगर एक minus 38 हो the other is, तो दूसरा बताओ, तो दूसरा अगर हम x माल लेते हैं, तो ये equation बन गई हमारी minus का 38, plus का x is equal to 50, अब हमें x की value निकालनी है तो x की value निकालने के लिए, हम x के साथ जो भी लिखा हुआ है plus में या minus, minus में लिखा हुआ है 38, तो हमें इसे हटाना पड़ेगा इसे हम हटाएंगे, और हम किधर ले जाएंगे, इधर ले जाएंगे तो यह minus का 38 है, तो equal में इधर आके यह किसका हो जाएगा plus का हो जाएगा, sign change हो जाता है तो हम लिखेंगे x, x साथ जो लिखा है minus का 38, वो हम इधर ले जाएंगे लिखेंगे equal to 50, और यह minus का 38 इधर आके किसका हो जाएगा plus का 38 हो जाएगा, right? तो हम इसको add कर लेंगे 0 में 8 जोडेंगे तो 8 और 5 हो 38 यानि कि दूसरा integer हमारा क्या आ गया x is equal to 88 यानि कि option हमारा a is right option हो जाएगा तो यही इस question का answer है next question के लिए next video में मिलेंगे और video पसंद आ रहा हो तो video को like कीजिए और channel को subscribe कीजिए